खागरिया के परबत्ता थाना छित्र के नया गाउं सीरी घाट के पास आज देर शाम गंगा के उबधारा में एक नाव डूब गए जिसमें तीन लोग की जहां मौत हो गई है वहीं करीब आधा दर्जन लोग अभी भी लापता है वहीं बताया जाता है कि नाव पर करीब 40 लोग सवार थे जिसमें कई लोग तैर कर सुरक्षित बाहर निकलने में सफल रहे बताया जाता है कि नाव पर सवार अधिकांच किसान और पशुपालक थे जो दियारा इलाके से अपने घर वापस लोट रहे थे इसी दोरा नाव का संतुलन विगर गया और नाव गंगा के उधारा में पलट गई वह इंखटना स्थर पर खगरिया के डीम आलोक रंजन गोश की मौश्च की मौशूदकी में इस डियारेफ की टीम लापता लोगों की तलाश में जूटी है हालाकि अंधेरा होने के कारण रेस्क्यू करने में थोड़ी परिशानी हो रही है इसने यूज के प्रस्तुत करता है सिटी सेंटर दा कम्प्लीट मल्टी ब्रांड में स्वेर शोरूम सुभास चौक दरभंगा ली एक सक्लूसिव शोरूम सुभास चौक और बैने कॉमी तांजीन न्यूजपेपर दरभंगा